सवाल था कि फियर ऑफ लूजिंग समवन। अब बात है कि ये डर आता कहाँ से है? ATTACHMENT से, जिसे लोग प्यार समझने लगते हैं। मतलब ये डर या फियर किसी अपने के लिए होगा, है ना, किसी अपनी प्यारी सी चीज के खोने का हो सकता है, इन्हीं चीजों का होता है। अच्छा, दो तरीके के होते हैं, मतलब इसके बहुत सारे पहलू हैं, इतना सीधा सीधा एक चीज नहीं है, इसमें बहुत सारी चीजें आ जाती हैं। एक तो डर वो होता है कि जो रिलेशन हमारा चल रहा है उसके खोने का डर। एक वो होता है कि कोई हमारी जिंदगी में है वो परमानेंट दुनिया छोड़ के चला जाएगा, उसका डर, या आप ना चले जाओ हमारे बाद पीछे लोगों का क्या होगा, वो डर। पर ज्यादातर आमतौर पे जो बात करते हैं ना चीजों के खोने की और उन सब की नहीं, अपने रिलेशन की बात करते हैं कि भाई वो चला जाएगा तो उस खोने का डर ज्यादा होता है। हम किसी से अटैच हो जाते हैं और समझते हैं कि हम उनसे प्यार करते हैं और उनके खोने का डर हमको बहुत ज्यादा रहता है। लगता है कि काश वो हमारे साथ ही रहे हमेशा। इंसान है तो लगता है कि साथ रहे, पास रहे। कोई चीज है प्यारी सी आपकी जो लग रहा है कि आपको खोने का डर है कि चली ना जाए मेरे से, टूट ना जाए, तो भी लगता है आपको कि वो आपके पास ही रहे, जैसी है वो ठीक वैसी ही रहे। जैसे अगर कोई गाड़ी आपने खरीदी और आपको लगता है उस पर एक, एक स्क्रैच भी ना पड़े, जिंदगी भर ऐसे रहे। इंसान है तो उसके कोई विचार ना बदले, जैसे ख्यालात वो मेरे लिए आज रख रहा है, हमारी आज बॉन्डिंग हुई है, वैसे ही रहे। बच्चे हैं तो हमें छोड़कर ना जाए, माँ बाप को ये लगता है कि हाँ भी हमारे बच्चे हमें छोड़ के ना नहीं जाने चाहिए, लगता है ऐसा, है ना। पेरेंट्स बच्चों से कुछ इस तरह से अटैच हो जाते हैं, चीजों से अटैच हो जाते हैं हम कि टूट फूट ना जाए। और जिस भी चीज से आपका ATTACHMENT हो जाता है, चाहे वो आपकी नई गाड़ी हो, आजकल मोबाइल से बहुत ATTACHMENT होता है लोगों को, बस आपको लगता है कि हाँ ये चीज जैसी है ठीक वैसी रहनी चाहिए। मतलब I love my car, किसी ने ली गाड़ी तो उसके दिमाग में बस रहता है I love my car. गड्ढा आ गया हाईवे पर, उतर कर उसका कीचड़ साफ करने लग जाते हैं। देखें ऐसे लोग, मतलब इतना ATTACHMENT होता है चीजों से अपनी। लेकिन समझना यह है यहां पर कि एक टाइम आएगा कि आपका ATTACHMENT डिटैचमेंट में बदल ही जाएगा, और इसमें आप कुछ नहीं कर सकते, मैं कुछ नहीं कर सकता, कोई कुछ नहीं कर सकता। क्यों? रीजन समझना है। ये कुदरत का नियम है, प्रकृति का नियम है। ऐसे में अगर मैं किसी से इस तरह से अटैच हो जाऊं, इस तरह से समझूं कि मैं प्यार कर रहा हूं कि जैसे मुझे कभी अलग होना ही नहीं, तो वो क्या होगा? वो हमारे डिप्रेशन को और दुख को बढ़ाएगा।
परिवर्तन नियम है कुदरत का, प्रकृति का। संसार में दूसरी बात यह है कि संसार में जो चीज आई है, कोई भी चीज, चाहे वो आप हम है या कोई आपके आसपास की दुनिया की जो चीज आपको दिखाई देती है, जो ख्याल दिखाई देता है, हर चीज जो क्रिएट हुआ है वो खत्म भी होगा, अंत तय है। हम भी खुद कभी भी ऑफ हो सकते हैं, हो सकते हैं, हेलो, हो सकते हैं ना। थोड़ा सा आज हमारी प्रैक्टिस कम हो जाएगी ये, इस पे थोड़ा ज्यादा बात, क्योंकि इतना डीप सब्जेक्ट है, कम शब्दों में शॉर्ट में बताने की कोशिश भी करूंगा तो बात बनेगी नहीं। बहुत सारी चीजें मुझे इधर उधर की भी बतानी पड़ेंगी ताकि आप कनेक्ट कर पाओ। फिर चलेगा? किसी जमाने में होता था कि हम ये सोचते थे कि भाई उम्र के हिसाब से कोई ऑफ हो, होता है, बड़ी उम्र वाले पहले जाते हैं, छोटी उम्र वाले कम, सी सोच थी। अब तो ऐसा कुछ है नहीं, लाइफ बड़ी अलग तरीके से कॉम्प्लिकेटेड हो गई है, बीमारियां बच्चों को भी इस तरीके की हो जाती हैं, कभी भी कोई भी चला जाता है, है ना, जान लेंगे। तो जब आपको मालूम है कि जो चीज आई है वो चीज जाएगी ही, कुछ भी यहाँ पे कांस्टेंट नहीं है, मतलब ऐसा फिक्स नहीं है, खोने का डर क्यों, सोचिए। और यहां पे समझने वाली सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात पता है क्या है, कि जिस दिन से आप किसी रिश्ते से जुड़े हो या किसी इंसान से जुड़े हो, कोई चीज आपने ली है उससे जुड़े हो, किसी भी चीज से अटैच हुए, उसी दिन से आपकी डिटैचमेंट की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो गई। क्लियर है ये बात? इसमें तो कोई डाउट नहीं है। जिस दिन से आप किसी चीज से अटैच हुए उस दिन से आप डिटैच होने लग जाते हो। ये दो परतें होती हैं, ATTACHMENT के साथ डिटैचमेंट। आपको ये समझना है, बहुत सारे लोग समझते नहीं है। डिटैचमेंट तो आएगा ही, किसी भी रूप में आए, चाहे वो इंसान बदल जाए, उसके विचार बदल जाए, चाहे वो इंसान आपसे दूर जाए, आज नहीं जाएगा तो कल जाएगा, किसी ना किसी रूप में जाएगा या आप चले जाओगे। तो जब ऐसा होना ही है तो फिर हम ऐसा ATTACHMENT रखें क्यों? सबसे पहली बात तो यह है कि जहां पर हमें किसी के खोने का डर हो, जो हमें चिंताएं दे, परेशानी दे, बेचैनी दे। तो ये कई सारी चीजें हैं इसमें, मतलब सिंपल इतना नहीं है। और इससे निपटने के लिए अब सवाल यह है कि हाँ है तो इससे निपटा कैसे जाए। लोग दरअसल गलतफहमी में पड़ जाते हैं ये कि रिलेशनशिप प्यार है। रिलेशनशिप प्यार नहीं होता, प्यार एक अलग चीज होती है। बोलचाल में हम बोलते हैं कि भाई मुझे उससे प्यार हो गया, मैं उसके रिलेशनशिप में हूं, ये है, अट्रैक्शन हो सकता है। रिलेशनशिप दो लोगों की एक तरीके से डील होती है, कंडीशंस रख के हम लोग कोई भी रिलेशनशिप बनाते हैं। आप मुझे ये दोगे, मैं आपको वो दूंगा, आप ये करोगे तो मैं आपके लिए वो करूंगा। ऐसी डील जैसी कि हम बिजनेस पार्टनरशिप में करते हैं। जितने भी रिलेशनशिप आप देख लो, कोई भी रिलेशनशिप उठा के देख लो, स्पेशली मैं अभी बात कर रहा हूं जिसे लोग प्यार बोलते हैं, ब्रेकअप हो जाता है, उसमें बहुत लोग परेशान होते हैं, उसकी हर रिलेशनशिप में एक डील होती है जहां हम एक दूसरे को कुछ देते हैं, कुछ लेते हैं। जैसे सम्मान जरूरत है ना रिलेशनशिप की। हेलो, हाँ बताओ, मुझे पता लगे कि आप ध्यान से सुन पा रहे हो और मैं समझा पा रहा हूं। एक तरफा बात नहीं होनी चाहिए कि मैं एक साइड से बोलता रहूं। भरोसा चाहिए, शरीर सुख चाहिए, एक दूसरे को टाइम देना चाहिए, SUKH-DUKH का ख्याल रखना चाहिए। ये क्या है? ये सारी की सारी कंडीशंस हैं। अगर ये चीजें नहीं मिलती हैं एक दूसरे से तो फिर तनाव की स्थिति आ जाती है। साथ में ये रहता है कि अगर आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हो, आपने शादी कर ली है, तो एक कंडीशन ये भी है, आप बाहर किसी के साथ कोई रिलेशन नहीं रख सकते। अब आपको मुझे भरोसा देना होगा, सम्मान देना होगा, फिजिकल नीड्स पूरी करनी होंगी। और देखो इस सब्जेक्ट पे, हालांकि ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे रिलेशंस का, पर उस पर बात हम कर, कैसे करते हैं? डरते डरते, हंस हंस, चुपचाप कि हाँ नहीं। और ये सारी की सारी कंडीशंस हैं, जैसे बिजनेस डील में होती है, मैंने अभी बताया दो पार्टनर्स के बीच में कि भाई ये काम का एरिया तेरा, ये काम का एरिया मेरा, और बदले में जो भी रिटर्न मिलेगा हमारा प्रॉफिट। इसी तरीके से रिलेशंस में होता है, पर हम उसको गलत समझते हैं, गलत तरीके से लेते हैं। हम उतनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग के साथ रिलेशंस बनाते नहीं है। क्या होता है कि स्टार्टिंग गलत हो जाती है। स्टार्टिंग में आपसे किसी ने प्यार कर लिया, आपकी शादी हो गई, आपको लगता है कि वो आपको प्यार कर रहा है। दरअसल शुरुआत में क्या होता है, बेस्ट पॉसिबल दिखाते हैं या अपना फेक दिखा देते हैं, आप अट्रैक्ट हो जाते हो, सम्मोहित हो जाते हो, या आप किसी को कर लेते हो, और दूसरा वाला परेशान होने लगता है। जब असली कलर थोड़े समय बाद साथ एक छत के नीचे रहने लगते हैं, पता चलती है कड़-, कड़वाहट क्या है, असलियत क्या है। प्यार कहेंगे इसको? संबंध बनाते हैं जो हम, वो प्यार नहीं होता। प्यार एक बड़ी चीज है। प्यार में रिलेशनशिप हो सकती है, ठीक है, पर रिलेशनशिप अपने आप में प्यार नहीं है। तो हम पड़ जाते हैं ऐसे ATTACHMENT की चपेट में। आप छोड़ना चाह रहे हो, दूसरा छोड़ना नहीं चाह रहा, या दूसरा छोड़ना चाह रहा है, आप छोड़ना नहीं चाह रहे। तकलीफ देकर किसी को मजा आता है, रोज रोज फिर लड़ाइयां, झगड़ा, मारपीट, ये सब इमोशंस जुड़ जाते हैं। इमोशंस पार्टनरशिप में भी होते हैं, बिजनेस पार्टनरशिप में। लेकिन हम क्या करते हैं, अगर हमारी नई बात बनी तो हम अलग से बैठते हैं, शांति से बातचीत करते हैं कि देखो भाई ये तुम्हारे गोल्स अलग हैं, मेरे गोल्स अलग हैं, लेट्स मूव ऑन, ब्रेकअप। मतलब बिजनेस में हम ब्रेकअप बड़े आसानी से कर लेते हैं, लेकिन इस ब्रेकअप को हम आसानी से झेल नहीं पाते। हमको डर लगने लगते हैं कि भैया क्या होगा, हमारी जिंदगी अगर ये चला गया या ये चली गई तो बस खत्म, और कुछ नहीं रह गया। जबकि इमोशंस बिजनेस में भी होते हैं, इन्वेस्टमेंट होती है, टाइम लगता है, पैसे लगते हैं, फीलिंग्स लगती हैं, सब कुछ, लेकिन वहां ये महसूस नहीं करते।
कि हमारी दुनिया लुट गई, तू नहीं तो कुछ नहीं। लेकिन जहाँ रिश्ता बन जाता है वहाँ हमारे मन में ये चल, चला आता है। और क्यों चला आता है? ये हमारे दिमाग में सदियों से बैठाई गई बात है, कंडीशनिंग चल रही है। प्रेम कहानियाँ देखकर सुनकर रिलेशन बना, प्यार हो गया। नए युग में अभी फ़िल्में जो बनती हैं वो भी देख देख कर हम लोगों के दिमाग में ये बात बैठ चुकी है कि ये तो प्यार है। सबसे ज़रूरी चीज़ है समझ लो कि रिलेशनशिप प्यार नहीं है, ज़िंदगी पूरी ज़िंदगी नहीं है, ज़िंदगी का एक हिस्सा है, बस एक पार्ट, और उसके अंदर भी प्यार, प्यार का एक हिस्सा रिलेशनशिप है। प्यार बड़ी चीज़ है। अगर आप प्यार करने लगोगे तो आपको किसी चीज़ की बहुत देर में समझ आती है कि प्यार होता क्या है। आपको फिर किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं रहेगी। आप खुद से उसके साथ कनेक्ट कर लोगे, यूनिवर्स के साथ कनेक्ट कनेक्ट कर लोगे अपने आप को। फिर ये डर दिमाग में नहीं रहेगा कि इसके बाद मेरा क्या होगा, कैसे जीऊँगा, मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई या मैं चला गया तो मेरे बाद इसका क्या होगा। देखो दो तरीके के होते हैं, क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि एक तो दुनिया छोड़ के चला जाता है, एक साथ में चला जाता है कुछ समय के लिए। लेकिन जैसे ही कुछ अलग होने की बात होती है, समझने के बाद बावजूद हम लोग अपने दुख में डूब जाते हैं। इंसानी फितरत है, क्या करें, दुख में हूँ, नहीं संभाल पा रहा, क्या करूँ, निकलना है मुझे। सवाल यही है ना कि अब क्या करूँ, सवाल यही है ना कि अब क्या करूँ। हाँ, तो उसका जवाब यह है कि इतना तो समझ आ रहा है ना कि हमें इस दुख के इमोशन में परमानेंट नहीं रहना है, निकलना है। ये मोड हमेशा के लिए नहीं है। ये चीज समझ समझ आ रही है कि हमें निकलना है, तो अपने विवेक से तय करो, जीवन को दुख भरे इमोशन में नहीं रखना है, आनंद के साथ जीना है। और हमेशा पहला पहला काम है कि डिसाइड करना है आपने कि आपने रहना कैसे है, दुखी मोड में रहना है या सुखी मोड में रहना है। प्रायोरिटी आपकी आप होने चाहिए, आपका पार्टनर या जिससे भी आपका ATTACHMENT है या जिससे भी आपको लग रहा है कि हाँ दूर होने की नौबत आ सकती है, वो आपके लिए प्रायोरिटी नहीं होना चाहिए। आप हमेशा अपनी प्रायोरिटी रहनी चाहिए सामने वाले से पहले, क्योंकि आपको लग रहा है कि आप प्यार कर रहे हैं, सामने वाला आपके साथ मारपीट कर रहा है और आप सोच रहे हो कि आप उसे प्यार कर रहे हो, वो आपको प्यार कर रहा है, उसकी तो ऐसी आदत है, पर ये प्यार नहीं है। कंडीशंस हैं रखी हुई थी, एक आदमी उसको पूरी नहीं कर रहा है, एक कर रहा है। इसमें अगर वो छोड़ के चला जाए आपको कोई गम नहीं करना चाहिए। किसी तरीके से किसी भी खातिर आपको अपने इमोशंस को, अपनी वाइब्रेशंस को नीचे नहीं देना है।
आपको करना यह है कि आप अपना बेस्ट ऑनेस्टी से हंड्रेड परसेंट दो, बस। आप केयर करो, सम्मान दो, भरोसा दो, सब कुछ दो, पूरा। और बावजूद इसके अगर सामने वाला स्वीकार नहीं करता उसको, उसका नुकसान है। आप दुनिया के अच्छे इंसानों में हो क्योंकि आप अच्छी सोच के साथ रिलेशन बना के रख रहे हो। बहुत सारे लोग सिर्फ़ टाइम पास के लिए रिलेशन बनाते हैं तरह तरह से अलग अलग चीज़ें होती हैं। आप तो वैसा नहीं कर रहे हो। तो आपको बस ईमानदारी से कोशिश करनी है कि हाँ हमारा रिश्ता बना रहे, कोई गड़बड़ ना रहे। उसके लिए आपको एफर्ट्स डालने हैं कम्युनिकेशन बातचीत। बिना बातचीत के चीज़ें मतलब आप मन के अंदर गांठें बना के बैठे रहो, बातचीत ना करो, नहीं चलेगा। कम्युनिकेशन की है आपके किसी भी रिलेशन को संभाले रखने के लिए। एक बार कोशिश नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं बार बार करो। लेकिन साथ में ये याद रखो कि कुछ चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती, हमारे कंट्रोल में नहीं होती, हमारे बस में नहीं होती। किसी का आना, किसी का जाना हमारे बस में नहीं है। किसी भी कारण से अगर आपका अलगाव हो गया, कोई डिटैचमेंट हो गया, कोई दूर चला गया छोड़ के, या आपकी नौबत आ गई, आप अलग होना चाह रहे हो। साथ में यह भी सोचो कि ये पहला केस नहीं है ऐसा दुनिया के अंदर। आपके साथ ही अनोखा ऐसा नहीं हुआ, मेरे साथ ही अनोखा ऐसा नहीं हुआ। हज़ारों लाखों लाखों लोग, लाखों लाख लोगों के साथ ऐसा पहले हो चुका है। ठीक है, ज़िंदगी फिर भी चलती रहती है। रिलेशनशिप ज़िंदगी का एक हिस्सा है, ज़िंदगी नहीं है। कहीं नहीं रुकेगी, चलती रहेगी। घूम फिर के बात कहाँ आ जाती है कि हमने अपने इमोशंस को कंट्रोल में रखना है, उनको नहीं छोड़ना है, उनको ढीले होने नहीं देना है किसी सूरत में। अगर आप ठीक हो तो रिश्ते हज़ार बनेंगे। अगर आप ठीक नहीं हो, दुख में चले गए, अरे ये मुझे छोड़ के चली गई, ये मुझे छोड़ के चला गया, let's have दारू दारू, दुख में डूब जाओ, कुछ नहीं कर सकता, बेचारे बन जाओ, उस सबसे इसका हल नहीं निकलता। तो जो डर है आपका, उस डर को दूर करना है ये सोचकर कि ये अनोखा और पहला नहीं है, हमारे साथ हुआ है। प्रिपेयर करो, अपनी तरफ़ से हंड्रेड परसेंट देते रहो रिश्ता ठीक करने के लिए, हर चीज़ ठीक करने के लिए। अगर नहीं होता, कुछ चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं होती, उनके लिए आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर?